कि एक दिन पहले हम सुनते हैं कि कुफर तो तूट गया और अगले दिन हम सुनते हैं कि यह सूफियाना है वह कश्मीर का गिफ्ट है भारत को कि इसलिए कई बार जब मैं विश्लेशन करता हूं कि कहता हूं अभी सच बोलना जुरूरी है और सच बोलने के लिए अवश्यक है कि आप अपना स्वेम का फ्रेमवर्क बनाएं हैं दूसरे के फ्रेमवर्क से यह बाते कहनी जो है यह फिर बाद अजीव हो जाता है जी हाँ हम अमिश शाह जी के स्टेटमेंट के बारे में बात कर रहे हैं जो उन्होंने कल फरमाया कश्मीर से की सूफिजम जो है वो कश्मीर का गिफ्ट है शेष भारत को तो यह कैसा गिफ्ट है आईए इसके बारे में चर्चा करते हैं सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्र स्क्राइबर के आसपास पहुंचने वाले तो आप लोगों में से जिन्हों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो करपया शीग्र सब्सक्राइब भी करें नमस्ते आप सभी का स्वागत है आज के अमारे इस कारक्रम में और जैसा कि मैंने अभी आरब में कहा कि जो हम इस शाजी ने कहा हो उसके उपर विचार करने के अवशक्ता तो अवश्य है क्योंकि आप ये देखिए कि आप पूरे इतिहास में देख लीजिए कभी भी किसी भी मुसल्मान ने आज तक ये क्लेम नहीं किया है ये क्लेम नहीं किया है कि इस सूफी वाद जो है वो इसलाम से अलग है ये क्लेम कौन करता है ये क्लेम हिंदू करते हैं या ये क्लेम क्रिस्टियन भी करते हैं या जो गैर मुसल्मान हैं उनकी तरफ से ये क्लेम आता है कि सूफी वाद तो बड़ा शान्ति पूर्ण है और सूफी वाद तो बिलकुल ऐसा है कि जिसका कई शे कहना ही नहीं और वो तो संबवता अल्लाह से मिलन की बात करता है या जो कुछ भी करता है तो इस वारे में जो मैंने जो पुस्तक लिखी अंब्रेकिंग इंडिया पर इस कारण ही चुकि कश्मीर का संदर्व था इसी लिए मैंने विशेश कर एक चैप्टर लिखा है इस तरह से करके यह के चैप्टर उसके इंदर डाला हो गया जो अभी अभी हिंदी में पुस्तक जो है शीक रहाने वाली परूफ रीडिंग भी उसकी कंप्लीट होगी तो यह जो बात कल कही गई हम शाजी जब गए थे कश्मीर तो हमें बहुत आशाएं थी और वो कौन-कौन सी आशाएं थी वो मैंने आर्म में यह कहा भी था कि हमें आप से क्या-क्या आशाएं हैं और वो आशाएं इस पुस्तक में भी हमने लिखी थी और बाद में यह भी कहा था कि यदि आपने ढंक से फॉलो अप नहीं किया तो यह जो एक महान कार्य हुआ है तीन सो सत्तर को निरड़ ठक करने वाला तीन सो सत्तर को नलिफाई क कि जो इसलामी प्रॉपागंडा है वो पूरी तरह से सफल है हम कई बार कह रहे हैं बार बार कह रहे हैं कि आप कि सच बोलें और सच यह है कि जो कुछ भी कश्मीर में है वो है जिहाद जिसका एक छोटा सा हिस्सा है टेरर है कि उसके साथ में कम्से कम और भी उसके कही सारे ंहिस से ऐसके कम से कम तीन डाइंमिंशन उसके साथ में और जुढते हैं 1967 coronavirus और नंबर से कम्टनेशं और नमबर तीन न कि अरव जो प्रोपेगंडा है वह उसमें भी विशेश बात यह है कि कि वो स्वयम तो जिहात का एपरेटिस है वो स्वयम में तो प्रोपगंडा कम करता है और जो एक तरह से जिननका जिम्मी करन हो चुका है वो प्रोपगंडा पादिद पर मैं इसका एक तो कश्मीरियत ये कश्मीरियत हमारा पुराना एक वीडियो है मैं लिंक डाल दूँगा उसका जो डॉक्टर अजे त्रुंगो के साथ में था ये जो कश्मीरियत का शब्द है ये कौन लाया ये किसी मुसल्मान ने नहीं दिया हमको ये एक जो आपके पीओ जेके है पाक क्वाइन की अताशा शब्द कश्मीरियत और इस कश्मीरियत को फिर जो इसलामी थे उन्होंने उसको अडॉप्ट कर लिया कि जब जिम्मी खुद कह रहा है कश्मीरियत का जो कौनिस है वो आपने एक तरह से जो आपका स॑ैम का फ्रेमवर्क है जहां से आपको बोलना चाह यह जहां से आप चुकी विक्टिम है आज से नहीं वहाँ 14 शताब्दी से हिंदू एक विक्टिम है एक जीनोसाइड का नरसंगार का शिकार है एक कल्चरल जीनोसाइड का शिकार है लेकिन कश्मीरियत कह रहा है यानई कि उनका प्रोपेगंडा सफल हो गया और उनके लिए नेरेटिव आपने स्वेम बना के देगा इसी तरह से एक रिशी इसलाम का एक आता है वो किस ने कॉइन किया वो भी हिंदू ने कॉइन किया और उसको भी उन्होंने अडॉप्ट कर लिया जिसने नंद रिशी की बात आप करते हैं उसको नंद रिशी कभी भी मुसल्मानों ने नहीं कहा मुसल्मानों ने हमेशा नंद रिशी को शेकुल इसलाम कहा लेकिन जो जिम्मी है वो उसको धंदरशी कहते हैं या एक सूफी को जो जिसके बारे में कताप प्रसिद्ध है कि कोई हिंदू महिला थी वो अपने बच्चे को ठीक कराने के लिए कि उनकी प्रसिद्धी थी किसा आपको वो कुछ जादू टोना करते हैं तंदर मंतर कुछ जानते हैं ज जब वह उनके पास गई तो नहीं ठीक करने के लिए तुम्हें कनवर्ट होना पड़ेगा दो बार गई अल्टिमेटली उसको कनवर्ट होना पड़ा तब जाके तथाकथित नंदर शी और असली शेयख लिस्लाम ने उसका ट्रीट्मेंट किया महिला के बच्चे यह तो है अब हम और भी देख लेते हैं कि जो यह तथाकथित सूफिजम है वो क्या है और कश्मीर का सूफिजम खात्वा से क्या है तो कश्मीर का सूफिजम जो है वो कहां से चुरू होता है कश्मीर का सूफिजम शुरू होता है बुलबल शाह खादरी से बुलबल शाह खादरी का क्या रोल है आप प्ता नहीं होगा ऑस ब्रंद कर दोने बारें मैं कुणने कि आपको क्षुमेर की पूरा हैं Scientist का पूरा बैग्रांड वहां से लिया है सारी चीज़ें उसमें स्पच्ट है तो बुलबुल शाह जो था एक प्रसुलिटाइजर था कनवर्शन को बुरा लगेगा लेकिन जितने भी लोग या कनवर्शन में लगें वह सब कनवर्शन माफिया पे पार्ट है आज से नहीं हिस्टॉरिकली जब से भी लगे मुझे इस उसको स्विकारता नहीं मिली तो फिर बुलबुल चाह रहे हैं उसको पकड़के उसको मसल्मान बना दिया फिर उसके बाद फिर कहानिया है किस तरह से फिर वो शड़ें तरह तरह के कुछ होए और बाद में शामीर जो है 1349 में जाकर वहां का शाह बन गया और उसके बाद स जमाल यह फिर उसको हटा पना बना मुश्किल है फिर वो इनक्रोच करता है जिहाद के माध्यम से और यह जिहाद सद है वाइलेंट हो ऐसा वशक नहीं मैंने आपको बताए मैंने इसके चार डैमेंशन आपको बता दिया इसमें और भी है लेकिन मोटा मोटा चार डैमेंश है जिसमें है आपका नेरेटिव इंडॉक्ट्रिनेशन प्रोपगैंडा और टेरर भारत सरकार सिर्फ टेरर से ड्रील करती है बाकी तीनों चीजों के उपलस का ध्यान नहीं है तो जब आप किसी समस्या का एक बटा चार निदान करोगे किसी वाइरस को आप पूरी स्ट्र दोगे तो क्या होगा वो वाइरस तो पूरी तरह से इम्यून हो जाएगा और आपके शरीर को पूरी तरह से अच्छा दित करेगा यही हो रहा है बुलबलचा के बाद फिर दिखेमस शाह हमदान मीर सेयद अली हमदान जिनके हम बात करते हैं जो वहाँ आए एक उबरवी थे लेकिन उन्हों ने देखा कि वहाँ बलबुल शाह का खादरियों का पर वाव है तो सुहें भी एक कौसाई खादरी बन गया और खादरियों का मती लेकर फिर उन्होंने वहाँ पर जिम्मा लागू किया जिम्मा आप जानते हैं पैक्ट आफ उमर जिसको तसकीराहत मु भी बोलते हैं वो वहाँ पर लागू किया और उसमें कैसे कैसे मैं कई बार इसको पढ़के सुना चुका हूँ लेकि मुझे लगता है चोंकि आज इसी विशे पर बात हो चुकी है हो रही है तो मुझे एक बार फिर इसे आपको पढ़के सुना देना चाहिए कि आखिरकार यह जिम्मा जिसको कहते हैं यह है क्या कि आपका जो किताब खूलनी पड़ रही है तो यह जो आपका जिम्मा है उस जिम्मा को लागू करने में यानि ऐसी ऐसी उसमें शर्ते हैं कि जो भी हिंदू है वो भुड़े पर नी चड़ेगा वो जेवर नी पहनेगा वो अपने जो उसके जो मृत लोग हैं हिंदू जो मृत होता है वो जलाया नहीं जाएगा वो अलग तरह के कपड़े पहनेगा और इसमेंशे यहां तक की अगर कोई मसलमान चाहेगा कि उसके घर में रहने चाहे तो उसको उसको बढिठालना पड़े घर उसके अपने घर में रखना पड़े आप इस तरह की जब वहां पर पूरा का पूरा जिम्मा लागू कर दिया गया ऐसे जिम्मा वाले को आप क्या कहेंगे यह टॉलरेंस है यह सही शुरता है लगता है कि हमें यह आदत पड़ गई है कि हम जो है वह अपनी टॉलरेंस में इंटॉलरेंस को भी टॉलरेट करते हैं तॉलरेंस का मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि आप इंटॉलरेंस को टॉलरेट करें लेकिन आप करते हैं यह देखिए यह सोला पॉइंट हैं इस विसमें कुछ तो मैंने आप बता दी और बाकी मुख्य मुख्य और वबता देता हूं मैं कि यह वह अंगूठी भी नहीं पहन सकते कि वह मूर्टी भी पूरमोस्ट सूफी बताया जाता है और फिर उसका बेटा था मुहमद हमदान, शाय हमदान का, उसने तो सिकंदर बुच्छिकन के साथ मिलके जो किया, उसकी टेस्टिमनी तो आपके पास सामने आज भी है, और ये शाय हमदान, इनकी खानखा है, उसको खानखा मौला बोलते हिंदू जो है, उसकी जो पिछे की दिवार है, उस पे जाकर कभी कभी वहां पर उसको परनाम कर सकता है, हाँ ये कभी हमारे काली मता का मंदर था, ये है कश्मीर की सूफियत, विशाजी, और उसके बाद फिर हम आगे और चलें, तो फिर आपके पास उदाहर आ जाते हैं, इसका का के दूसरा वो शमसद्दीन अलाकी नूर बख्शिया, वो आता है, और आगे चलिए, और आगे चलिए तो आपको मैं नंदर रशी, सोकार नंदर रशी और शेक भी इसलाम के बारे में बता दिया, लोगी, उसके बाद आपको मैंने आगे और बता दिया, कि ये हारी पर्वत जहां से जो कश्मीर की उत्पत्ति का जो लेजंड है जो वहाँ की दंदकता है जिस धी कश्मीर की उत्पत्ति बानी जाती देवी शारिका से उसको कहा गया कोहे मारान प्रैई मारान का मतलब समझते हैं आप अबोर्ड अफ दी डिविल शंकराचारे मंदिर उसके तोड़के और ले जाके और वहां नीचे मस्जिद में लगाएगे उसके पामीर किये गए तो यह जो कश्मीर का जो गिफ्ट है वो गिफ्ट इसी प्रकार का है और जो कोई भी सोचते हैं कि आपके यह ऐसा कोई गिफ्ट है जिसे हमें गिफ्ट समझ के रखना चाहिए तो मैं बिलकल उस्पष्ट कर दूँ यह किसी प्रकार का गिफ्ट नहीं यह बहुत बड़ी करस है सूफिवाद के बारे में बिलकल उस्पष्ट हो जाना चाहिए कि आप इस को करपिया जो इस्लाब का फ्रेम आफ रिफरेंस है उसी से बात करें आप अपने रिफरेंस से जब बात करना आरहम कर देते हैं तो जूट हो जाता है सुनातन धर्ण का रिफरेंस है इस सूफिजम पर लागू नहीं हुता क्योंकि सूफिजम भी शरीयत के नीचे नीचे है वो कभी भी खुदा को इनसान के साथ नहीं मानता इनसान जो है कभी भी देवत को प्राप्त नहीं होता सूफियों के यहां भी सनातन धर्म दो मनुश्य को एक देवता बनाने का ब्रम हमें लीन कराने का एक प्रोसेस है ऐसा सिद्धान्त है यह इस प्रकार का सिद्धान्त नहीं किसी भी अब्रहामिक धर्म में नहीं हो सकता क्योंकि वहां पर खुदा और इनसान गौड और मैन उनका सेपरेशन जो है वो शाश्वत है पर बात लंबी हो जाएगी कि टाइम कॉंसेट प्रोजेक कॉंसेट कॉंसेट पर इस्टमोलोजी वो सब चीजें उसमें आएंगे तो तो बिल्कुल स्पश्ट हो जाएगा तो बस सीदे सीदे आपको सूफिसम के टेस्ट बता देता हूँ किसी भी सूफिस से पूछ लीजे उससे सीदी सी बात पूछ लीजे कि यह बता दे बाई कि एज़ सूफि तुम जो है क्या शरीयत को वाइलेट कर सकते हो तुम शरीयत के नीचे नीचे हो यह तुम शरीयत से लग हो इसका उत्तर है नहीं वो जवाब दे या ना दे मैं दे देता हूँ आँ इसका उत्तर इसका उत्तर ही नहीं है तो यह कहां से आप जो है इसको गिफ्ट में हमें दे रहे हैं आप ये भी पूछते हैं कि क्या अल्ला जो है वो किसी काफिर को किसी भी तरह की नेमत दे सकता है क्या उसकी कोई मुराद पूरी कर सकता है नहीं कर सकता काफिर के लिए जो उसके जो जो भी उसके उसूल है वो क्या है वो मैं आपको बता देता हूं वो मैं आपको इसलिए बता देता हूं क्योंकि हमने उसको परशोद कर लिया है और हमारे जो पहला तीसरा वाल्यूम है फतावा औरंगजेब को फतावा अलमगिरी का वो तैयार है औरंगजेब क्या था बहुत बड़ा सूफी था वो तो नक्षबंदी का जो मुझदीदी ओर्डर है शेख एमद सरहिंदी का शेख एमद सरहिंदी के बेटे शेख मासू का मुरीद था वली कहलाता है और उस वली ने जो फतावा अलम गिरी जो इनकी सबसे बड़ी किताब मानी जाती है आज भी उसमें क्या कहा वो उसमें के तीसरा वाल्यूम है उसमें किताब सेर है और उस किताब सेर में एक बिल्कुल इस पश्ट लिखा हुआ है कि साहब का मतलब होता है खैर मुस्लिमों के साथ तालगाफ अब इसको मैं आप दो चार चीज़ें मैं थोड़ी से पड़के बता देता हूँ कि यह किताब सेर किताब सेर कहता है कि कि यहां से इसका जो पहला ध्याया है बाब एक शरीव यक्या शरही व्याख्या क्या है करें कि इस पश्ट हो कि इसकी शरही व्याख्या इस तरह की गई है कि जिहाद बुलाना है दीने हक की और और युद्ध करना हर ऐसे वक्त से जो इनकार करता है दीने हक को स्विकार करने से द्रोह करता है बेले ही यह क्रिया अपनी जान से करे या माल से आप समझ रहें यह सूफी डॉक्ट्रिन है फतावा आलमगीरी फतावा आलमगीरी दो बहुत बड़े सूफी आलिमों के निर्देशन में लिखा गया है और बाई आथारिटी आफ जो आपका शेख अल इसलाम जानी की जिसको कहते हैं आपके अमीर अल इसलाम औरंगजेब अमीर अल इसलाम औरंगजेब नक्षबंदी सूफी उसकी आथारिटी से लिखा गया है निजाम बुरहान पुरी जो बहुत वरद थे जो मुक्टा शाह अब्दलरहीम दोनों सूफी उनके निर्देशन में कोई चार सो लोग इसके बैठके और इसके ये लिखा जा रहा है कि आपके दीन-ए-हक यानी की इसलाम की आपको दावत देनी है दावा जिसको बोलते हैं दावत दावत-ुल-इसलाम सब को देनी है और जो दावत-ुल-इसलाम से इंकार करें उससे जिहाद कर रहा है और वो इंकार जो है वो जान से भी हो सकता है और माल से भी हो सकता है यह और समझे आपको जिहाद का ओचित बताएगा नियम वा आदेश जिहाद है बहुत लंबा है जब हम फदावा अलम गिरी की विस्तित व्याक्षा करेंगे तो उसमें इस भायागा लेकिन अभी तो आप इसको मैं जिसको बताता हूं किसाब कि नियमित जिहाद का ओचित क्या है ओचित दो या तीन है किसाब कि यह दुश्मन जिसे दीन-ए-हक की और तरफ बुराया जात समझ लीजिए इसका मतलब सारे के सारे नौन-मस्लिम जो है वो दुश्मन है यह दुश्मन को इसलाम की दावत दी जाती है वो इसको अगर इंकार कर देता है कि ताकि मैं कनवर्ट नहीं होंगा तो जिहाद जो है वो तुरंट वाजिब हो जाता है पिर यह कहते हैं किसाब कि हमारे जिहाद से एहल इसलाम को खुवत शौकत हासिल हो गई और अगर इसको जिहाद बेखिताल करने में मुसल्मानों के वास्ते खुवत शौकत हासिल करने की अमीद हो तो जिहाद वाजिब है यह अगर आपको यह भी लगे कि तो आपके जिहाद से इसलाम की शौकत य और फिर के जिहाद करने वाले के जिम्म जो है उसको उसकी जिम्में से अनिवार्यता रद्ध हो जाती है पर रोक में कल्यान वश्रेष्ट सवाब यानि कि पुर्ण प्राप्त होता है यह विशेश आज़त है जिहाद अनिवार है और जिहाद में मरना मारना आखिरत में सरवश्रेष्ट सवाब है यही हुक्म है यही हुक्म है यह आपको गिफ्ट है इसलिए है यह गिफ्ट क्यों है यह गलतियां क्यों होती है जैसा मैंने बताया यह गलतियां इसलिए होती है क्योंकि हम ऐसी चीज़ बोलते हैं उनके बहाफ पे जो कि वो स्वेम कभी नहीं बोलते है पेरर हैस नो रिलिजिन ये शब्द जो है ये शब्दावली जो है ये मुसल्मान नहीं उसकर दो वो तो जूट बोलने के लिए करेंगे ये इसलाम में असानी लिए लेकिन जो लोग इसको कर रहे हैं वो सफ कहते हैं कि इसलाम में यही हुकम है अल्बगदादी तो इसलाम में पीचटी था बहुत बड़ा स्कॉलर था हूँ और इसलाम में ये बिलकुल पश्ट है कि जो आलिम है उसकी ही बात चलेगी जो गयर आलिम है उसकी बात नहीं चलेगी इसको तकलीद बोलता है तो जब ये बात समझ में आ जाए तो ये समझ में आ जाना चाहिए कि आप अपने फ्रेमवर्क को इनके उपर ना ला दें ये इश्वर से एकात्मता जो है वो सनातन का सिद्धान्त है आप वो इश्वर से एकात्मता का सिद्धान्त सूफियों पर करप्या न ला दें उनके हाँ ऐसा कोई सिद्धान्त नहीं है इसलिए मैं पुरे अनरोध करूँगा कि ये जो आप बात कह रहे हैं इसके बारे में पुनरविचार करें अमित्चा जी इसे बहुत हान हो जाती है हमारी क्योंकि इससे जो विमर्ष है जो नरेटिव है जो नरेटिव हम इसके कोई भी इनका जो नरेटिव है उसका counter narrative बनाना पड़ता है जब counter narrative बनेगा तब indoctrination रुकेगा और आप जो है वो narrative बनाने में मदद तो बिलकुल करते नहीं बलकि जो हम बड़े बड़ी कठिंता से बड़ी मुश्किल से बड़ी difficulty से बना के तयार करते हैं और उसमें आप जो है आके फिर पानी उडेल देते हैं गई बहन स्पानी तो ये सब जो बाते हैं ये जूटी बाते हैं ये करना बिलकुल आवश्यक नहीं है सच बोलेंगे तब ही जिहाद को आप जिहाद से मोहित होकर आप जिहाद से नहीं जीच सकते ये टेरर नहीं है ये जिहाद है ये फोर डाइमेंशनल है टेरर इसका केवल एक डाइमेंशन है ये है समझना अत्यंत आवश्यक है और ये जो सूफी थे सदैव जब भी कोई मूवमेंट होता था जब भी कोई लशकर चलता था तो साथ में सूफी चलता था और साथ में सूफी जाके जब मंदिर तोड़े जाते थे तो उसमें सबसे पहले सूफी गुजता था और जो लोग कनवर्ड किये जाते थे वहाँ पर सूफी वहाँ पर जाके गाय काटता था कश्मीर का ही एक्जामपल दे रहा हूँ सारे उदारों कश्मीर से दे रहा हूँ यह सूफी जाके गाय काटता था और पर इस इनको कनवर्ट करता था उनको जबरदस्ती गाय का मास उनके गले में ठूसा जाता था इतने अत्याचार किये जाते थे और आज भी इनको मौका मिलेगा तो आज भी यही करेंगे कहीं का उधारण देख लीज़े मौमद गोरी के साथ में जो महान सूफी आये थे उनका भी यही इतिहा से कोई उसमें किसी भी प्रकार का अंतर नहीं है आई दिन का जोपड़ा जो सरस्वती मंदिर था अजमेर में उसको तोड़के वो मस्जिद बनाईगी यह आई दिन के जोपड़ी लेकि नहीं वो चूंकि हमें तो यह सिद्ध करना है कि आपके सूफी बड़े शांतिपूर्ण थे तो उसके गीत गाय जाते हैं आप अपना नरेटिव ख्रप्या अपने आप बनाने का परहत्न करें हमेशा जी आप से हमें इसलिए आशा हैं कि हम जानते हैं कि आपके हांत बांदने का परहत्न करने के बावजूद आपने आर्टिकल 370 अटवाया तो निश्यत रूप से आपके मन में कोई प्रेरणा तो अवश्य है लेकिन उस प्रेरणा को आगे ले जाने का आपके पास अवसर है और आपके पास ये अवसर तभी बनेगा जब आप सत्य पर स्थिर रहेंगे ज्याद को कवर फायर देने की हमें कोई आवाशक्ता नहीं है बहुत सारे लोग बैटे हुए और लुटियंस मीडिया पूरा बैटी हुई है ना कवर फायर देने के लिए हम क्यों उनको कवर फायर दे रहे तरह आप फतावा अलमगीरी पुरी पढ़ लें जरा आप अहमद नक्षबंदी के जो फतुआत हैं वो देख लें तूर नेशन तेरी का सबसे पहला आर्टिकूलेशन जो पल्कुल स्पष्ट आर्टिकूलेशन है वो अहमद सरहिंदी नक्षबंदी का है सुफीद के वो आर्टिकुलेशन देख लीजे उसके बाद जो हैं उनके जो सक्सेसर्स हैं शेख मासूम कहीं से चेले हैं और अंग्जेब और फिर जो शाह अब्दलरहीम जिन्होंने फतावा अदमगिरी लिखा उनके बेट शाह अब्दलजीज उनके बेटे शाह अलियुल्ला सबसे बड़ा गदार भारत का शाह अलियुल्ला जिसने अफगानिस्तान से हमद शाह अब्दली को नियोता देके मराटों से लड़ने के लिए पानीपत में उनको संदी कराई रोहिलों से और आपके अवद के नवाब से और वहां पे 1761 का पानीपत का युद्ध इस व्यक्ति के कारण हुआ है इसकी बात कोई नहीं करता है तो बहुत बड़ा आप लोगों नहीं उसको संद की संग्या दे दी यह सारे के सारे संत होगे जो अत्याचारी थे वो संत होगे इसलिए रप्या सबके पर दढ़र हैं मेरी आप से यही विनती है कुछ प्रश्न है ले लेता है और लूग खयाँ थिव्यों करते कि अप् पेक वैबता हुट कि यह यहिं лек शक्तिन उहीं वे बेस्टा मुत पारश संधिज भूब श्यखगीज विवेक भून ऩो रन इस्टेशन सुन्धर, what's wrong with this father son Ruvu, does BJP think the Breaking India forces will eventually win in the long run? I don't know, but it is our job to keep asserting the truth, keep asserting the narrative at least that is being done because good night 70 years it is a one way traffic at least they are getting a counter now सुभाज पिपलानी क्या पाक द्वारा जश्न हिज्णों के घर बच्चा पैदा होने पर उसे चूम-चूम कर मार देना जैसा नहीं है अगे इस तैंक यू पर दी अब्सर्वेशन ओके विद आट थैंक यू आल विवर्स आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद है हमारा सपोर्ट नीचे दिया हुआ है अब एक हफ्ता बाकी बचा है इसलिए मैं सभी से अनरोद करता हूँ कि आप क्या हमें पूरी तरह से सपोर्ट करें जिससे हमारा मंतली टार्गेट जो है वो मीट आउट हो जाए और इंटलाम संजे जी आप तो पत्षी राज कपूर का एक्सेंट जबरदस्त है अजी देखिए अभी तो जब फतावा आलमगीरी पर चर्चा होगी तब देखिएगा अभी तो हम थोड़ा बहुत रिहर्सन कर रहे हैं धन्यवाद अनकामन सेंस वायर वीजेपी अना सुविसाइड पाथ तू कंफर्टिबल ना ना ये एक सिविलाइजेशनल प्राब्लम हो गई है और ये सनातन जो और हिंदू जो लीडर्शिक है उसके साथ बहुत समय से हैं को ये अपनी तरफ से एक्स्क्यूजस बना बना के कवर फाय और हो उसको कह रहे रहे हैं अरे कश्मिरियत अरे इनसानिफ प्रेज़ अरे वो कब कह रहे हैं बहुत के हो तो बिलकुल क्लिर है कि 19 जामे मस्तफा चाईए हैं और निजाम मस्तफा में हिंदू की कोई जगह नहीा उनम सबस्क्रूत कह दिया लेखिए याप इसको तो पर बूल अब हो रही है। उनके समझाने में भूल नहीं होई है। आप जान बूझ के समझना नहीं चाहते है। This is cowardice. Intellectual cowardice. Mitesh Patel. To defeat the Jihad. The ideological response is the main thing. वहीं पर फखिल कर रहे? When will Indian State recognize Jihad as the real enemy? When about 100 million of us rise up and say that it is Jihad, then you better say this as Jihad. When you call it out as Jihad? हम जिस दिन 100 million, 10 करोड दोग एक साथ ये बोलेंगे इनको जख मार के बोलना पड़ेगा कहा जाएंगे ये आप सभी लोगों के बहुत बहुत धन्यवाद मारी सपोर्ट का ध्यान रखें जैहन वनेवाकर